मैंने आपसे वादा किया था कि जो मेरे प्यारे भाई बहन असिस्टेंट ऑपरेटर, हेड ऑपरेटर या कहें रेडियो ऑपरेटर या उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं पूरा सिलेबस वाइज क्लास कवर करवाऊंगा, जिसमें हिंदी भी सिलेबस वाइज चल रहा है, प्लस जीके चल रहा है, प्लस साइंस चल रहा है, प्लस मैथ चल रहा है। तो आज कवर होगा अनुपात और समानुपात। उसके बाद अनुपात समानुपात के बाद प्रतिशत कवर होगा, फिर लाभ हानि छूट साधारण ब्याज, सभी टॉपिक वाइज क्लास आपकी चलती रहेगी। आपको सिर्फ रेगुलरिटी बनाकर पढ़ते रहना है, समय नहीं बचा है, दो महीने बचे हैं। आप चाहें तो इसे अपने भविष्य संवारने में लगा दें या बिगाड़ने में, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन मैं आपसे दावे के साथ कहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल के साथ दो महीने तक जुड़े रहे तो मैं कहता हूँ कि आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। लेकिन जुड़े रहने से सिलेक्शन नहीं होता मेरे भाई, पढ़ने से सिलेक्शन होता है। तो प्लीज़ क्लास को इग्नोर नहीं करना है, रेगुलरिटी बनाकर आपको पढ़ते रहना है, क्योंकि प्रैक्टिस से ही आप अपने आप को बेहतर कर पाएंगे। तो चलिए आज हम कवर करेंगे अनुपात और समानुपात के सभी प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने है, इसका उत्तर आपको देना है। तीन दिन का तीस घंटे के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए। अब आपको पता होना चाहिए तीन दिन और तीस घंटे की बात कही गई है, तीस घंटे की। तो हमें पता है एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, तो तीन दिन में कितने घंटे हो गए चौबीस, और बराबर के कितने दिए गए हैं तीस। बस आपका सवाल लग चुका है। तीन से काट दीजिए, तीन दहमा तीस, इधर हुआ चौबीस, इधर हुआ दस, फिर इसे काटिए दो से बारह बार में, दो से पाँच बार में, तो बारह अनुपात पाँच आया, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तुलिप और देवांश के पास जो कंचे थे उनकी संख्या सात अनुपात नौ है, तो टी से हुआ तुलिप और डी से हुआ देवांश। और कितना है, तुलिप के पास सात है, देवांश के पास नौ है। जबकि शीतल और देवांश के पास कंचों की संख्या सात पंद्रह है। यहाँ देवांश के पास नौ था, यहाँ देवांश के पास पंद्रह है, तो फिर देवांश के पास पंद्रह है, उसके स्थान पर हम पंद्रह रखेंगे। और शीतल के पास सात है, तो यस से शीतल करेंगे और शीतल के पास सात कर देंगे। ऐसे सवालों को आप अगर पूछ लिया जाए तो इसे कैंची गुणा करते हैं, पहले सात से पंद्रह को करेंगे, फिर नौ से पंद्रह को करेंगे और फिर नौ से सात को करेंगे। तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह नवैया एक सौ पैंतीस और नौ सत्ते तिरसठ हो गया। फिर पूछा गया तुलिप और शीतल के पास कंचों की संख्या, तो तुलिप के पास एक सौ पाँच और शीतल के पास तिरसठ, ये कंचों की संख्या है। अब हमें क्या करना है, इसे काट देना है। अगर मैं इसे काटूं तो इक्कीस चैया तिरसठ और इक्कीस पंचे एक सौ पाँच। दोस्तों टेबल आपको आना चाहिए तीस तक, तभी आप कुछ कर पाएंगे। तो पाँच अनुपात तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न आपके सामने है, दो संख्याएँ तीसरी संख्या से क्रमशः तीस प्रतिशत और साठ प्रतिशत अधिक है। तीस प्रतिशत और साठ प्रतिशत अधिक है। अब आपको क्या बताना है, मैं मानता हूँ तीसरी संख्या सौ है और तो क्या कहा गया, दो संख्याएँ तीसरी संख्या से तीस प्रतिशत और साठ, तो दूसरी क्या होगी, एक साठ प्रतिशत का मतलब साठ ज़्यादा और एक कितना ज़्यादा है, तीस प्रतिशत मतलब एक सौ तीस। बस आपका सवाल लग चुका है। आपसे पूछा गया दोनों संख्याओं का अनुपात, तो ये दोनों संख्याओं का अनुपात 130 और 160 है, जीरो से जीरो काट देंगे, आ जाएगा तेरह अनुपात सोलह। तेरह अनुपात सोलह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात आठ। तुलिप और जो अभी शीतल जैसे सवाल ऐसे दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है ए लिखना है, फिर बी लिखना है और फिर सी लिखना है। अब ये का दिया गया है पाँच तो पाँच लिखेंगे, बी का दिया गया है आठ तो आठ लिखेंगे। फिर यहाँ बी का अट्ठारह दिया गया है तो बी के सामने अट्ठारह लिखेंगे और सी का पच्चीस दिया गया है तो सी के सामने पच्चीस लिखेंगे। ऐसे सवालों में मैंने आपको बताया कैंची गुणा करना है, पहले इस तरह गुणा करेंगे, फिर सीधा गुणा करेंगे, फिर इस तरह गुणा करेंगे। तो अट्ठारह पंचे हुआ नब्बे, अट्ठारह अट्ठे हुआ एक सौ चौवालीस और दोस्तों फिर आप देखेंगे आठ पंचे कित पच्चीस है, पच्चीस अट्ठे कितना हुआ दो सौ। तो पूछा गया ये और सी का, तो ये का आया नब्बे और सी का आया दो सौ, तो जीरो से जीरो कट गया, आया नौ अनुपात बीस, इसका करेक्ट आंसर जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको दिया गया, सेम वैसे सवाल है, आपको कुछ करना नहीं है। यहाँ पे दिया गया है यल यम और फिर यम यन, फिर दोस्तों यल यम, अब देखिए यल यम कितना है तीन पाँच, तो यल के स्थान पर तीन, यम के स्थान पर पाँच, फिर यम यन दो तीन, फिर यम यहाँ दो बार दिया गया तो यम के सामने दो दिया गया, दो करना है, फिर यन तीन दिया गया है, तीन करना है, फिर कैंची गुणा कर देना है और आपको तीन दूनी कितना हुआ छः, पाँच दूनी कितना हुआ दस और पाँच तीन कितना हुआ पंद्रह। तो पूछा गया यन और यल कितना होगा, तो यन आया दोस्तों पंद्रह और यल कितना आया छः। तो बस आप काट के छोटा कर सकते हैं, तीन दूनी छः, तीन पच्चे पंद्रह, पाँच अनुपात दो, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने सेम वैसे इसे, इसे भी लगाना है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ ए और बी दिया गया है तो ए का मान तीन है, तीन करेंगे, बी का मान चार है, चार करेंगे, और फिर यहाँ बी का मान छः दिया गया है, छः करेंगे, फिर सी का मान पाँच दिया गया है तो सी का पाँच करेंगे। कैंची गुणा करेंगे, तीन छक हुआ अट्ठारह, चार छक हुआ चौबीस और चार पंचे हुआ बीस।
तो पूछा गया ये और ए प्लस सी, तो आप देखेंगे दोस्त आया है ए का मान 18, तो हम 18 लिख लेंगे अनुपात, फिर ए प्लस सी कहा गया है ब्रैकेट में, तो ये कितना है 18 और सी कितना है 20 और प्लस के हम 20 कर देंगे। फिर यहाँ होगा 18 अनुपात, इसे जोड़ेंगे तो हो जाएगा 38, कितना हो जाएगा 38। अब हम इसे काट देंगे दोस्त, तो अगर हम इसे काटना चाहें तो ये अगर दो से अगर मैं इसे काटूं तो दो नवा अट्ठारह, दो एक कम दो और दो नवा अट्ठारह, तो आया नौ उन्नीस, तो इसका करेक्ट आंसर होगा नौ अनुपात उन्नीस, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, किसी मिश्रण में रेत और बजरी का अनुपात सात अनुपात आठ है, तो आप क्या लिखेंगे, रेत और बजरी सात अनुपात आठ है तो सात लिखेंगे, आठ लिखेंगे, जबकि बजरी और सीमेंट का अनुपात छः अनुपात सात है। फिर बजरी का देखिए यहाँ पे छः दिया गया है तो फिर बजरी का छः करेंगे और सीमेंट दिया गया है सात से सीमेंट करेंगे, उसका सात दिया गया है। फिर कैंची गुणा करेंगे इस तरह, फिर इस तरह, फिर इस तरह, तो सात छक हुआ बयालीस, आठ छक हुआ अड़तालीस और सता बटे हुआ छप्पन। पूछा गया है रेत और सीमेंट का, तो रेत का है बयालीस और सीमेंट का है छप्पन, तो बयालीस और छप्पन हुआ तो सात छक बयालीस, सता बटे छप्पन, इसका छः अनुपात आठ करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें आठ अनुपात छः दिया गया है, इसलिए इसके सभी जो उत्तर हैं गलत है, इसका करेक्ट आंसर छः अनुपात एट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको देना। अब अगर ऐसे सवाल दिए जाए ए अनुपात बी बराबर इतना, फिर बी अनुपात सी बराबर इतना, तो फिर ए अनुपात बी सी का पूछा जाए तो आपको कुछ करना नहीं, दो तीन का लासा लेना है, छः होगा। दो से छः में भाग देंगे, तीन बार में जाएगा, तीन त्रिक का नौ आ जाएगा तो नौ लिखेंगे। फिर तीन से छः में भाग देंगे, दो बार में जाएगा, दो सत्ते करेंगे चौदह आ जाएगा। तो यहाँ ए का मान आया नौ और बी का मान आया चौदह। ऐसे इसमें पाँच और सात का लासा देंगे पैंतीस होगा और पाँच से पैंतीस में भाग देंगे सात बार में जाएगा और सात को एक से करेंगे सात आ जाएगा। तो यहाँ बी का मान सात आ गया। फिर सी वाला सात से पैंतीस में भाग देंगे पाँच बार में, पाँच एक कम पाँच आ जाएगा, तो यहाँ सी का पाँच आ गया। फिर क्या करना है, यहाँ पे आपको ए बी सी लिख लेना है। ए का मान यहाँ नौ दिया गया है, नौ लिखना है। बी का मान चौदह दिया गया है, चौदह लिखना है। यहाँ पर बी का मान सात दिया गया है तो सात लिखना है। सी का मान यहाँ पे आप देखेंगे पाँच दिया गया है, पाँच लिखना है। बस आपको क्या करना है, कैंची गुणा कर देना है। नौ सते हुआ तिरसठ, मैं इधर लिख देता हूँ तिरसठ ए, और चौदह सते अट्ठानवे, बी अट्ठानवे और सी चौदह पंचे सत्तर, सी सत्तर हो गया। अब आपको क्या करना है, इसे आपको काट कर छोड़ कर लेना है। तो हम क्या करेंगे, इसे अगर हम काटें तो ये कटेगा सात नवा तिरसठ और सात इक्कम सात, दो सात और चौक अट्ठाईस, सात दहमा सत्तर, तो नौ अनुपात चौदह अनुपात दस होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है।
अगला प्रश्न आपके सामने है, यहाँ ए अनुपात बी दिया गया तो आपको क्या करना है, यहाँ लिखना है ए और बी। ए का मान तीन दिया गया है, तीन लिखना है, बी का मान पाँच दिया गया है, पाँच लिखना है। फिर यहाँ बी का मान दो दिया गया है, दो लिखना है, और सी का मान तीन दिया गया है तो हम यहाँ सी लिख के उसके सामने तीन लिख देंगे। फिर यहाँ सी का मान पाँच दिया गया है तो ध्यान से जिसके सामने सी के सामने पाँच रखेंगे। फिर डी का मान छः दिया गया है, छः रखेंगे। अब इसे हम गुणा करेंगे तो पहले हम इस तरह करेंगे, तीन दूनी छः और छः पंचे तीस। फिर इसको हम छोड़ देंगे ए को, फिर बी से लेंगे, पाँच दूनी दस और दस पच्चे पचास। फिर हमें क्या करना है, फिर हम इसे करने के बाद फिर हम क्या करेंगे कि इसे, इस बी को छोड़ देंगे, सी का नंबर आया तो इस पहले वाले पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, ये ध्यान रखना किस तरह मैं गुणा करता हूँ। और फिर लास्ट में जब आपको डी वाला जैसे लास्ट वाला निकालना है तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे। ये आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से किया, मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ किस तरह मैं किया, बिल्कुल आसानी से, आपको कुछ भी ज़्यादा ध्यान आराम से करेंगे। पहले आपको क्या करना है, ये सीधा करना है, तीन दूनी छः, छः पंचे तीस हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जब ये तीस हो जाएगा तो फिर इस करना, इस तरह करना है, पाँच दूनी दस और दस पचे पचास हो जाएगा। तो आपको पता चला कि पहले तीस होगा फिर पचास होगा, फिर आपको पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर होगा, फिर पाँच तीन पंद्रह छक्का नब्बे हो जाएगा। अब ए का मान आया तीस और दोस्तों डी का मान आया नब्बे, तो ए और डी का पूछा गया था तीस नब्बे, काट देंगे तीस एक कम तीस, तीस तीन नब्बे, एक अनुपात तीन, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको देना है। उनतालीस सौ को यल के जे के बीच बांटा गया। दोस्तों ऐसे प्रश्न को करना का बिल्कुल आसान तरीका, दो तीन चार का लासा लेंगे बारह होगा, दो से बारह को भाग देंगे छः बार में, तीन से बारह को भाग देंगे चार बार में, चार से बारह को भाग देंगे तीन बार में, तो छः चार तीन इसका आया और यहाँ रुपया दिया गया है उनतालीस सौ। दोस्तों यल का आया छः, के का आया चार और जे का आया तीन, और तीनों का मिलाकर रुपये उनतालीस सौ है, तो तीनों जोड़ लेंगे छः चार दस तीन तेरह हो गया। अब पूछा गया के का रुपया कितना होगा और के का बीच वाला यहाँ पे है तो बीच वाला है चार, तो चार से गुणा कर देंगे, तेरह तिया उनतालीस, तीन सौ आया, तीन सौ को चार से गुणा करेंगे बारह सौ होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, एक सौ उनहत्तर को दो अनुपात पाँच अनुपात छः के अनुपात में विभाजित करें, उपरोक्त अनुपात के अनुसार उनका रूप में हिस्सा क्या होगा। तो देखिए एक सौ उनहत्तर दिया गया, अनुपात दिया गया दो पाँच छः, तीनों का अगर हम ऐड करेंगे तो दो पाँच सात और सात छः कितना हुआ तेरह, तेरह से अगर हम भाग देंगे तो कितने बार में जाएगा, तेरह बार में जाएगा। अब तेरह से दो से गुणा कर देंगे, तेरह दूना छब्बीस होगा, तेरह से पाँच करेंगे तेरह पच्चीस पैंसठ होगा, तेरह से छः को करेंगे तेरह छः अठहत्तर होगा, तो छब्बीस पैंसठ अठहत्तर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है।
अगला प्रश्न आपके सामने है, दो धनात्मक पूर्णांक का अनुपात तीन अनुपात चार है, उनका योगफल सत्तर है। अब देखिए तीन अनुपात चार है और इनका योगफल सत्तर है, इनका योगफल हुआ सात, यहाँ बता रहा है सत्तर, तो सात से सत्तर काटेंगे कितनी बार में जाएगा, दस बार में। दस से तीन को गुणा करेंगे एक संख्या आ जाएगा तीस, और दस से चार में करेंगे एक आ जाएगा चालीस। अब क्या कहा गया है, प्रत्येक पूर्णांक में कितना जोड़ा जाए कि पाँच अनुपात छः हो जाए। अब हम क्या करते हैं, अगर तीस पहला है और दूसरा चालीस है, अगर मैं पहले में कुछ नहीं पता है, अगर एक्स इसमें जुड़ जाए और एक्स इसमें जुड़ जाए तो कितना हो जाता है पाँच अनुपात छः, मतलब पाँच बटे छः। तिरछा अगर गुणा करेंगे तो दोस्तों छः तरीक इधर हो जाएगा अट्ठारह एक सौ अस्सी, और फिर छः को एक्स से करेंगे प्लस छः एक्स बराबर पाँच को चालीस से करेंगे हो जाएगा दो सौ, और पाँच को एक्स से करेंगे प्लस हो जाएगा पाँच एक्स। अब आप क्या देखेंगे दोस्त, यहाँ आप ध्यान से अगर देखेंगे तो छः एक्स से जब इधर प्लस माइनस है, छः एक्स से पाँच एक्स निकल जाएगा तो क्या बचेगा, केवल केवल एक्स बचेगा, और एक सौ अस्सी उधर जाएगा तो दो सौ से एक सौ अस्सी निकल जाएगा तो एक्स का मान कितना आ जाएगा, दो सौ से एक सौ अस्सी निकलेगा बीस, तो एक्स का मान आ जाएगा बीस। तो पूछा गया कितना जोड़ दिया जाए, तो आप बीस जोड़ देंगे, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, यदि उनमें प्रत्येक में तीन जोड़ दिया जाए। अब देखिए तीन अनुपात चार, संख्या नहीं पता, मैं मान लेता हूँ एक तीन एक्स है और एक चार एक्स है, इसमें प्रत्येक में तीन जोड़ दिया जाए, मैं प्रत्येक में तीन जोड़ देता हूँ तो कितना हो जाता है, दस अनुपात तेरह, मतलब बराबर के दस बटा तेरह हो जाता है। कुछ भी करने की जरूरत नहीं, बराबर का तिरछा गुणा होता, तेरह को तीन एक्स में करेंगे, तेरह तिया उनतालीस एक्स हुआ और तेरह तिया प्लस का कितना हुआ उनतालीस, बराबर दस को चार से करेंगे चालीस एक्स हुआ और दस को तीन से करेंगे प्लस का तीस हुआ। कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। उनतालीस एक्स दोस्तों था यहाँ, क्योंकि तेरह तिया उनतालीस, सॉरी दोस्त, तेरह तिया उनतालीस और तेरह तिया उनतालीस। अब उनतालीस एक्स यहाँ, चालीस एक्स यहाँ, अगर ये इधर जाएगा तो माइनस होगा तो बचेगा एक्स, और दोस्तों यहाँ उनतालीस है, यहाँ तीस है, और जब तीस इधर आ जाएगा तो अगर जब उनतालीस, जब तीस माइनस कर देंगे उनतालीस से तो क्या बचेगा नौ, तो x का मान आ गया नौ। तो पूछा गया है कि संख्या क्या होगी, तो यहाँ दिया गया था तीन अनुपात चार, तो नौ से हम यहाँ गुणा करेंगे, नौ त्रिक हो जाएगा सत्ताईस, और नौ से इसमें करेंगे नौ चौक हो जाएगा छत्तीस, सत्ताईस छत्तीस इसका करेक्ट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है।
अगला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको देना है। एक थैले में लाल गेंद और हरी गेंद का अनुपात पंद्रह अनुपात छब्बीस है। यदि थैले में बारह हरी गेंद डाल दी जाए तो यह तो लाल गेंद तथा हरी गेंद का अनुपात एक अनुपात दो हो जाता है। अब कुछ भी करने की जरूरत नहीं, पहले में पंद्रह यक्स है, दूसरा छब्बीस यक्स है और दोनों में बारह गेंदें डाल दी जाती हैं, मतलब प्लस बारह यहाँ किया जाता है, प्लस बारह यहाँ, तो कितना हो जाता है एक अनुपात दो। बराबर का तिरछा गुणा होता है, दो से पंद्रह में करेंगे तीस यक्स होगा और दो को बारह में करेंगे प्लस बारह दूना चौबीस होगा, बराबर छब्बीस यक्स में छब्बीस यक्स हो जाएंगे और बारह इक्कम कितने हो जाएंगे, प्लस के बारह हो जाएंगे। अब आप क्या करेंगे, तीस एक्स यहाँ है, छब्बीस एक्स यहाँ है, तो छब्बीस एक्स जब इधर आ जाएगा तो तीस से छब्बीस निकालेंगे तो कितना बचेगा, चार एक्स बराबर, और यहाँ चौबीस दिया गया, यहाँ बारह, चौबीस जब दोस्तों यह बारह है, बारह इधर आ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, चौबीस से बारह निकलेगा तो बचेगा बारह, तो चार से बारह को काट देंगे तीन आ जाएगा, तो एक्स का मान आ गया तीन। अब पूछा क्या गया आपसे कि थैले में कितनी लाल गेंदें हैं और लाल गेंद का अनुपात जो दिया गया है पंद्रह, तो पंद्रह एक्स का मान आया तीन, तीन से गुणा कर देंगे पंद्रह तिया पैंतालीस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्त हम आपको बता दूं कि अनुपात समानुपात के काफ़ी प्रश्न हैं, लेकिन यह है आज के लास्ट प्रश्न, क्योंकि मुझे अभी जस्ट कहीं अलग जाना है, समय नहीं है, इसलिए ये छोटी सी क्लास हुई। कल इसकी एक मैराथन क्लास होगी जिसमें लगभग चालीस प्रश्न होंगे, आप देखना ना भूलिएगा। और ये जितने प्रश्न हुए हैं इसका आपको प्रैक्टिस करना है, प्लस जो डेली क्लास चल रहा है उसको डेली प्रैक्टिस करते रहना है। दोस्तों हमें समय नहीं मिल पा रहा है, इसलिए मैं इसे इसे पूरा कंप्लीट नहीं कर कर पाया हूँ और कल तक इसका कंप्लीट पूरा अनुपात समानुपात का चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। आशा करता हूँ क्लास आपको अच्छी लगी होगी। मिलूंगा एक दूसरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।